प्रिये बच्चो लास्ट टू बच्छा दो ये हिंदी ब्याकरण की बुख है मैं हिंदी ब्याकरण दो अब देखिए दीसे सुची देखिए उसमें पहली है हमारी भासा आवर लेंग्वेज और लास्ट है चीत्र बढ़नम तो आज हम लोग कए पांठ एक हमारी भासा आवर लेंग्वेज भासा क्या है? एक दूसरे तक विचारों का पहुचाने का साधम भासा कहलाता है हम जो बात एक दूसरे से कैड़ते हैं और सुनते हैं वो भासा है भासा के कितने रूप हैं? भासा के दो रूप हैं मौखित भासा और लिखित भासा मौखित भासा में हम बोल कर या सुन कर एक दूसरे तक अपने बातों को पहुंचाते हैं लिकित भासा इसमें हम लिखकर या पढ़कर इसरे तक अपने विचारों को पहुंचाते हैं इस तरह हम कर सकते हैं कि भासा के दो रूप है मौकी भासा और लिकित भासा हमारे देश भारत एक विसाल देश हैं यहां अनेक भासाय बोली जाती है आईए हम कुछ राजियों के भासाये जानते हैं जैसे जम्मू और कस्मीर में लोग कस्मीरी भासा में बात करते हैं आगे चले तमिल नाडू के लोग आपस में तमिल भासा में बात करते हैं करनाटक में लोग आपस में करनड में बात करते हैं केरल के लोग आपस में मल्यानम भासा में बात करते हैं असन के लोग आपस में असम्या भासा में बात करते हैं पंजाब के लोग आपस में पंजावी भासा में बात करते हैं लेकिन बिहार, उत्तरफरदेश, राजस्थान, हर्याना, मदरपरदेश, जारखन, भीमाचल्परदेश, 36 घर, उत्राखन के लोग हिंदी भासा में बार करते हैं हिंदी भासा हमारे देश के सभी जगण समझी और बोली जाती है तो हिंदी हमारे देश की सबसे लोकुपिय भासा है आज बस इतना ही आगे हम आगे के क्लास में हम रस्नुक्तर भी करेंगे धन्य बाद